हाय एवरीवन कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि बढ़िया होंगे। अच्छा देखिए, त्योहार आ रहे हैं और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं मेरे पास कि नेहा घेवर की रेसिपी दे दे, नेहा बेसन के लड्डू की रेसिपी दे दे, या नेहा Mohanthal की रेसिपी दे दे। और कुछ लोग तो अभी से ही, अभी तो जन्माष्टमी आई नहीं है, अभी से ही मेवा पाक की रेसिपी भी मांग रहे हैं। तो सारी रेसिपीज आपको मिलेंगी स्टेप बाय स्टेप। आज मैं आपके साथ रक्षाबंधन स्पेशल दो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिन्हें आप बहुत आसानी से घर में रखे सामान के साथ पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बना सकते हैं। कोई गड़बड़ नहीं होगी, नो फेल रेसिपी है। एक बार दोनों रेसिपीज ट्राई करिएगा, बेसन वाली है। इस रक्षाबंधन अपने भाई को अपने हाथों से बनी मिठाई खिलाना, हर कोई आपकी तारीफ करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। वीडियो पसंद आए, कुछ भी अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर सकते हैं, और अगर वीडियो पसंद नहीं आए तो आप ऑफकोर्स इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं।
अच्छा देखिए, रक्षाबंधन आ रहा है, हम अपने भाइयों के लिए मिठाई, घेवर या जो भी चीज़ें होती हैं बाहर से लेकर आते हैं। इस रक्षाबंधन मैं आपको दे रही हूँ दो शानदार मिठाई, जिसे एक बार बनाने के बाद आपके भाई करेंगे आपकी बहुत सारी तारीफ़, ये मेरी गारंटी है। तो सबसे पहले आज हम बेसन से दो रेसिपी बनाएँगे। तो एक रेसिपी में हम besanpeda बनाएँगे, सुनने में अटपटा लग रहा होगा लेकिन आप ट्राई करिएगा। तो मैंने लिया है दो कप बिल्कुल बारीक वाला बेसन, मोटा बेसन नहीं चाहिए, बारीक बेसन चाहिए। नाप के मैं आपको मेजरमेंट दे रही हूँ। तो ये दो कप बेसन हम एक कढ़ाई में डाल लेंगे, ठीक है। देखिए दो कप है पूरा, लेबल करके, दबा दबा के नहीं कर, भरना है, बस लेबल करके भरना है। वजन में तकरीबन ढाई सौ ग्राम होगा, एक कप में 125 ग्राम बेसन आता है। अब जितना बेसन है ना, वैसे तो मिठाई में उतना ही घी जाएगा, लेकिन घी क्या होता है ना, वजन में हैवी होता है। जैसे आप एक कप भरेंगे तो वो वजन में ना ऐसे निकलेगा 250 एम एल के करीब, और जो बेसन होता है वो हल्का होता है। इसलिए हम क्या करेंगे, जितना बेसन है उसका हाफ अमाउंट में हम इसमें घी डालेंगे, वो भी पिघला हुआ। तो मैंने इसमें एक कप घी प्लस चार टेबल स्पून और डाला है, यानी कि सवा कप के करीब मैंने इसमें घी डाला है। आप थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं, लाइक सवा कप से एक चम्मच और ज़्यादा डाल सकते हैं। और घी को बेसन में अच्छे से मिलाने के बाद स्लो फ्लेम पर आपको करनी है इसकी भुनाई। तो शुरुआत में तो थोड़ा आपको ड्राई ड्राई लगेगा ये, लेकिन जैसे आप इसकी भुनाई करती जाएंगी धीमी धीमी आंच पर, मीठी मीठी आंच पर, ये अच्छे से हलवे की तरह थोड़ा सा पतला होना शुरू हो जाएगा। देखिए पहले कैसा था भुरभुरा सा, अभी कैसा हो गया, थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा हो गया ना। तो अभी अब जैसे इसकी भुनाई अच्छी हो जाएगी, लाइक जैसे होनी चाहिए, तो ये और भी लूज फॉर्म में आ जाएगा, हल्का हो जाएगा। बेसन जितना भुनेगा उतना लाइट होता चला जाएगा। अभी देखिए कैसा फ्रती सा लग रहा है ये, है ना, और भी लाइट लग रहा है, कलर भी चेंज होगा, खुशबू भी आएगी, प्लस आपको इसे भूनते हुए आसानी लगेगी। शुरुआत में आपका हाथ दुखेगा लेकिन बाद में आपको मजा आएगा इसे भूनने में। फिर जब आपको लगे कि ये अच्छा भुन रहा है, 80% भुन चुका है, तब आप इसमें अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। खरबूजे के भी ज़रूर ऐड करिएगा, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है इसमें। तो बेसन के laddu तो हर कोई खाता है, इस बार इस रक्षाबंधन जन्माष्टमी आप बेसन के पेड़े बनाना। ये देखिए कितना लूज हो गया है ये।
अभी यानी एकदम परफेक्ट भुन रहा है ये। इसे भूनते हुए आपको हाथ नहीं रोकना है, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा, कलर बदल जाएगा, फिर टेस्ट में कड़वापन इसमें आ सकता है। इसलिए आप कम मात्रा में बनाएँ, लेकिन लगातार चलाते हुए बनाएँ। जब ये बिल्कुल अच्छा सा रंग पकड़ ले, बिल्कुल ऐसा जैसा वीडियो में देख रहे हैं, तब आप इसे किसी बर्तन में निकाल लें और इसमें ना घी ऐसे फ्लोट होना शुरू हो जाएगा। तो ये परफेक्ट साइन है कि जब आप इसे अच्छे से भून लेंगे तो इस पर इस तरीके से घी आना शुरू हो जाएगा। अब ये ले ली है मैंने शुद्ध खांड, देसी खांड, बूरा ले सकते हैं आप, चीनी नहीं चाहिए। कुछ लोग मिक्सी के जार में डालकर चीनी को पीस के इस्तेमाल करते हैं, मिठाई बनाने के लिए वो हमें नहीं चाहिए। इसके लिए हमें देसी बूरा, देसी खांड चाहिए। उसमें दाना होता है, वो दानेदार होती है, उससे टेक्सचर अच्छा आता है। तो चूँकि ये बूरा मेरे पास रखी हुई थी, रखे रखे इसमें कई बार ना लड्डू जैसे बन जाते हैं, तो छान कर इस्तेमाल किया मैंने। एक कप लिया है मैंने, ठीक है। एक कप में एकदम परफेक्ट इसमें टेस्ट आता है। और आधा कप मैंने इसमें डाला था यहाँ पर मिल्क पाउडर, ज़रूर से डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट ला देगा मिल्क पाउडर इसमें। तो चूँकि मिल्क पाउडर भी मीठा होता है तो मैंने हाफ कप मिल्क पाउडर और एक कप इसमें मैंने बूरा डाला है। अच्छे से मिक्स किया, देखिए एकदम टेक्सचर परफेक्ट है। आप हाथों में इस तरीके से लेंगे तो शाइन आएगा, प्लस आपको ये काफ़ी लूज लगेंगे, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। अच्छे से गोल गोल पहले लड्डू जैसा बना ले, फिर सेंटर में एक गड्ढा सा बनाकर इसको पेड़े की शेप दे दें आप। आप इस रेसिपी को एक बार बनाना मेरे कहने से, वास्तव में बता रही हूँ, आप हर बार इसे बनाएँगे। ये देखिए इसका टेक्सचर कैसा हो गया है। तो इस तरीके से दोनों हाथों से गोल गोल लड्डू जैसा बनाना है पहले आपको, और उसके बाद सेंटर में एक गड्ढा करके आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऊपर से लगा सकते हैं, चांदी का वर्क लगा सकते हैं, क्योंकि हम इसे त्योहारों के लिए बना रहे हैं। तो ये देखिए मैंने किस तरीके से बनाया और कितने सुंदर लग रहे हैं ये। जब आप इसे बनाकर किसी भी डब्बे में रखेंगे लाइनर के साथ, कोई कहेगा ही नहीं कि ये घर में बने हुए पेड़े हैं, वो भी बेसन के, और बहुत सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाले बनते हैं ये। आप इसे ट्राई करिएगा। इसमें आप इलायची पाउडर बिल्कुल ना डालें, क्योंकि बेसन का अपना एक फ्लेवर होता है जो बहुत अच्छा लगता है। तो हमारे यहाँ पर ये बेसन के पेड़े बनकर तैयार है जो बहुत ही शानदार बनते हैं। आप इन्हें ट्राई करिएगा इस रक्षाबंधन, आपको पसंद आएँगे।
हम बनाएँगे कृष्णा जी की सबसे फेवरेट मिठाई जो कि है Mohanthal. देखिए कितना शानदार ये बना है, एकदम परफेक्ट रेसिपी मैं लेकर आई हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है और बहुत ही बढ़िया है, मुँह में जाते ही घुल जाएगा, दिखने में भी कितना बढ़िया है और खाने में तो बहुत ही मज़े का बना है और रेसिपी बहुत ही सरल है। तो पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आज मैं आपके साथ हलवाई स्टाइल दानेदार Mohanthal की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो आप एक बार वीडियो को देखने के बाद ये रेसिपी ट्राई करना और अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करके सब्सक्राइब जरूर करना मेरे चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं परफेक्ट Mohanthal बनाना। Mohanthal बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे बेसन। मैंने दो कप लिया है बेसन, वजन में ये 200 ग्राम है। तो बेसन बारीक वाला मैंने लिया है। तो आप किसी बड़े से बर्तन में दो कप डालिएगा बेसन और इसमें डालिएगा दो टेबल स्पून शुद्ध घी। अब देखिए आप यहाँ पर जो शुद्ध घी है ना तो वो एकदम मेल्टेड है और ना ही जमा हुआ है। तो किस तरीके का घी मैंने इस्तेमाल किया है, ये दो टेबल स्पून हमें डालना है। बिल्कुल इसी फॉर्म का घी डालिएगा।
और तीन टेबल स्पून डालिएगा इसमें दूध। तो दूध से और घी से क्या होगा, हमारा Mohanthal अंदर से नरम बनेगा, सॉफ्ट बनेगा, हार्ड बिल्कुल भी नहीं होगा। और जो दाना है वो भी इन्हीं दोनों चीज़ों से पड़ता है इसमें। तो अच्छे से दोनों चीज़ें डालिए और हथेली से बिल्कुल ऐसे रगड़िए जैसे मैं कर रही हूँ। तो पाँच से सात मिनट बिल्कुल ऐसे रगड़ना है आपको दोनों हाथों पे बेसन को। और बस उसके बाद इसे ढक कर रखना है आपको तकरीबन एक घंटा। एक घंटे के बाद देखिए इसमें बहुत अच्छे से दाना पड़ गया है। तो आप दो तरीके फॉलो कर सकते हैं यहाँ पर इस प्रोसेस को फॉलो करने के लिए। देखिए, या तो छलनी ले लीजिए, आटा छानने वाली छलनी होती है ना, या तो आप इसमें ये सारा बेसन डालकर छान लीजिएगा। ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है, या फिर आप मेरी तरह मिक्सी के जार में से डालिए। आप बिल्कुल ऐसे भी Mohanthal बना सकते हैं और इसको देखिए ऐसे ग्राइंड कर लीजिएगा। तो परफेक्ट दाना यहाँ पर पड़ चुका है, बहुत ही दानेदार ये बेसन बन के तैयार है। अब यह है सामान, एक कप लिया है हमने चीनी और एक कप लिया है शुद्ध घी। और घी का टेक्सचर देखिए बिल्कुल ऐसा होना चाहिए, आधा कप है दूध और चुटकी भर के हमने लिया ऑरेंज फ़ूड कलर जो कि कम्प्लीटली ऑप्शनल है। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में डालेंगे शुद्ध घी। तो मैंने थ्री फोर्थ कप डाला है, एक कप घी लिया था मैंने जिसमें से पूरा नहीं डाला है, थ्री फोर्थ कप डाला है। अब जो ये बेसन है इसे इसमें डालेंगे और धीमी आंच पर इसे भूनेंगे। तो यहाँ पर घी ज़्यादा मत डालिएगा, थ्री फोर्थ कप डालेंगे तो एकदम परफेक्ट मेजरमेंट है। आप चाहे तो थोड़ा सा कम इससे कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ना कीजिएगा क्योंकि हमने शुरू में भी घी इसमें डाला था। टोटल पूरे इस Mohanthal में दो कप बेसन में एक कप घी लगता है। शुरू में भी हमने डाला है और बाद में थ्री फोर्थ कप डाला है। तो धीमी धीमी आंच पर आपको इसे भूनना है, तब तक भूनिएगा जब तक कि एकदम कलर इसका चेंज ना हो जाए, अच्छी सी खुशबू ना आ जाए। बस ये ध्यान रखना है कि ये जो प्रोसेस है भूनने का धीमी आंच पर करना है। तो बेसन यहाँ पर भुन रहा है, तब तक हम इसकी चाशनी बनाते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक कप चीनी ली है जो बिल्कुल परफेक्ट है, इससे ज़्यादा चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करिएगा। थ्री फोर्थ कप पानी डालेंगे इसमें और इसे अच्छे से उबालेंगे। तो यहाँ पर आपको जो चाशनी है लगातार चलाते हुए एक तार की बनाकर तैयार करनी है। चाशनी का खास ध्यान रखना है, अगर चाशनी गलती से भी डेढ़ तार की हो गई या दो तार की हो गई तो आपका Mohanthal सॉफ्ट नहीं बनेगा, एकदम हार्ड बनेगा। तो चाशनी का इसमें मेन रोल होता है, एक तार की चाशनी हमें बनानी। देखिए एक तार बन रहा है ना, तो बस जब एक तार की चाशनी तैयार हो जाए तब आप गैस की फ्लेम बंद कर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए आप, हमारे बेसन का रंग भी चेंज हो गया और दाना भी इसमें आपको अच्छे से दिख रहा होगा। तो धीमी धीमी आंच पर मैंने इसे भुना है। ये सबसे पहले का बेसन है और ये अब है, कितना डिफरेंस आ गया कलर में। तो बस इस कलर तक आने तक इसे भूनिएगा, बहुत अच्छी खुशबू भी आती है और धीमी धीमी आंच पर भूनेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा Mohanthal का। अब जो आधा कप दूध लिया था ना हमने, वो हम इसमें डालेंगे, लेकिन बैचेस में डालेंगे। आधा कप दूध में से थोड़ा सा दूध पहले डालिएगा और धीमी आंच पर इसे मिक्स कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे दूध डालते हैं ना एकदम से झाग जैसे इसमें फील होंगे, और जब ये झाग एकदम से बंद हो जाए ना तब दूसरे बैच का दूध डालिएगा। थोड़ा सा दूध और डालिए और अच्छे से मिला दीजिए। और जब दूसरे बैच का दूध भी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए तब आप सारा दूध इसमें डालिएगा। तो बेसिकली ये जो दूध है आधा कप तीन बार हमें डालना है। दूध डालने से Mohanthal में दाना बहुत अच्छा पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। और गैस की फ्लेम बंद करने के बाद हम इसमें डालेंगे चाशनी। तो जब हम इसमें दूध डाल देते हैं ना, तब आपको इसको थोड़ी सी देर पकाना है और उसके बाद इसे ठंडा करना है। तो बिल्कुल ठंडा ना करें, हल्का सा गुनगुना ही होना चाहिए। उसके बाद गर्म चाशनी इसमें डाल दीजिएगा और चुटकी भर के रंग भी हमने इसमें डाला है, आप चाहे तो केसर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो चाशनी हमने डाल दिया गर्मा गर्म और अब बस गैस की फ्लेम मैंने ऑन कर दी है और गैस की फ्लेम ऑन करके इसे दो मिनट ही भूनिएगा। दो मिनट से ज़्यादा बिल्कुल ना भूने और दो मिनट भूनने के बाद आप इसको इस तरीके से किसी ट्रे में या फिर किसी थाली में सेट कीजिएगा। तो मैंने ना ट्रे में बटर पेपर लगाया हुआ है, इससे आसानी होती है इसे बाहर निकालने में। तो आप ये प्रोसेस किसी जो हमारा केक होता है, केक बनाने का जो टिन है उसमें भी फॉलो कर सकते हैं, थाली में भी फॉलो कर सकते हैं, आप चाहे किसी में भी इसे सेट कर सकते हैं। और बस इसे ओवरनाइट रख दीजिएगा। तो चार से पाँच घंटे में अच्छे से सेट हो जाता है, लेकिन परफेक्ट रिजल्ट के लिए आप इसे ओवरनाइट रखिएगा तो बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है, लेकिन चार पाँच घंटे में भी अच्छे से सेट हो जाता है। बस आपको इसे बनाते हुए चाशनी का खास ध्यान रखना है कि चाशनी जो है आपकी दो तार की नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये बहुत हार्ड बनता है। तो चाशनी आपको एक तार की ही बनानी है, डेढ़ तार की भी नहीं बनानी है। और चाशनी जब आप डाल रहे हैं तो जो बेसन है वो हल्का सा ठंडा होना चाहिए, बिल्कुल गर्म नहीं होना चाहिए बेसन। जैसे बेसन भुन जाता है दूध डालने के बाद तो गैस की फ्लेम बंद कर दीजिएगा और जब वो हल्का सा ठंडा हो जाए, गुनगुना हो, तब आप इसमें डालिएगा चाशनी। और चाशनी डालने के बाद आप इसे दो से तीन मिनट पकाइएगा धीमी आंच पर और उसके बाद इसे किसी बर्तन में शिफ्ट कीजिएगा। फिर ओवरनाइट रखो या फिर चार पाँच घंटे, आपका Mohanthal बिल्कुल परफेक्ट सेट हो जाएगा। देखिए कितने अच्छे से निकल गया है ये बाहर। तो अभी इस पर चांदी का वर्क लगाइए और जैसे मैंने ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, बादाम की कतरन या फिर पिस्ता के फ्लेक्स, जैसा चाहे आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से कट रहा है। तो बहुत ही शानदार रेसिपी है, एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ मैंने शेयर करी है। जब आप सारे प्रोसेस को फॉलो करके Mohanthal बनाएंगे तो आपका Mohanthal बहुत अमेजिंग बनेगा, गड़बड़ बिल्कुल नहीं होगी और हार्ड तो बिल्कुल भी नहीं होगा, एकदम जूसी, सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया दानेदार। आप इसे बनाकर खाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो ये जो रेसिपी है नो फेल रेसिपी है, बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी, बहुत ही अमेजिंग सी है। ये देखिए मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ कि कितना बढ़िया इसका आया है। ये देखिए।
तो आप अपने घर में इस Mohanthal को बनाना आने वाले त्योहारों पर आपको बहुत बहुत पसंद आएगा। फुल प्रूफ रेसिपी है, बिल्कुल बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी। बनाने के बाद आप इसे हफ्ते भर तक खा सकते हैं। बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी परिणाम आपको मिलेंगे। वीडियो पसंद आता है तो लाइक, कमेंट, शेयर करने में कंजूसी ना करें और अपने घर पे बनाएं हलवाई से बढ़िया Mohanthal मिनटों में।
आशा करती हूँ कि आपको आज की दोनों रेसिपीज पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो आप इन्हें लाइक कमेंट कर सकते हो। और हाँ, रक्षाबंधन स्पेशल ना मेरे पास बहुत सारे जो है ऑर्डर्स आ रहे हैं, लाइक जो बहनें अपने भाइयों से दूर रहती हैं वो अपने भाइयों के लिए पार्सल्स बनवा रही है, जिसमें वो मठरी, नमक पारे, मिठाइयाँ, राखी, बिस्किट्स, नमकीन वगैरह के पार्सल बनवा के मेरे से भिजवा रहे हैं। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं तो वो भी आप मेरे से करवा सकते हैं, कस्टमाइज करवा सकते हैं एज पर your choice. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।